हॉप ग्लोबल टीवी देख रहे देशते वदेशां दे सारे दर्शकांदा प्रोग्राम गुर्मत विचार विच निगा स्वागत सासंग जी इस प्रोग्राम देवे चसी सिख त्यास दे विचार कर दे हां ते अज साठी विचार सहब शिरी गुरू हर्ग बिन सहब जी माराज दे जीवन दे रहनी है क्योंकि उनना दे जीवन दे पहले पक दे असी विचार है जीडी ऊप पछ्ले एक प्रोग्राम बेच सर्डार हार प्रिशंग जी और अनाल कीती सी ते अज फेर ऐसी सर्डार हार प्रीशंग और अनाल विचारां दी सांज पौनी है गुरू हर्गमेन सहिव जी माराज दे जी बन दे और इस प्रोग्राम दे अखीर वेच एक स्वाल भी पुच्छा जाना है जिस दा सब तो पहला ठीक जवाब देन वाला दर्शको वेगा साड़े इस प्रोग्राम दा वजेता आते इस प्रोग्राम नो सेख इत्यास दे परचार ते परसार वास दे स्पांसर कीता है सरदार अरविंदर सिंग जी या ते सरदार बलबीर सिंग जी गुरू नानक देव वेलफेर सुसाइटी डोई वाला देरा दून उत्राखणने ते अज जसी करनी है होन विचारां दी साज ते विर जी प्रोग्राम गुर्मत विचार चाप जीदा स्वागत वाहि गुरू जी का खाल सा वाहि गुरू जी की फते सारे दर्शकानों ते सारी संगतनों जो ए प्रोग्राम द्रेख रहन उनानों मेरे बलनों प्यार परी सस श्रीकाल ते एक वार दुबारा तो गुरू जी दी फते गुरू गुबिन सिंग जी दी दिती हुई फते फिर गजाईए वाही गुरू जी का खाल सा वाही गुरू जी की फते सासंगत जी जदों ऐसी बाकी तरमावल देख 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 चावल मुड़के अगे चावल पैदा नहीं कर सकता इस से तरह ही जेड़ा सादू परवार चो बार निकल गया वो सादू अगे किसे नों सादू नहीं बना सकता वो खोदी असादू बन जन्दा है क्योंके गुरु नानिक देव जी ने समेर पर बते जाके सिद्धा नों वी एही गल कई सी के तुसी परवार दिया जम्मेवार यां तो पजे और पगवडे लोगो और इस वास्ते तुसी सचे तरमी नहीं सिख तरम विच सचे तरमी होना एक हाउस होल्डर होना है एक परवार्दियां जिम्मेवारियां नो पालना बहुत वड़ी गाल है ते गुरू हर्गबिन सेब जी महाराज जी दावी बहुत वड़ा परापूरा सोना परवार सी ते गुरू से बंदे परवार दे बारे पहले जानकारी है जड़ी ओ सांजी करो बाकी उस्तों अगे वचा रहा है साजी और सब तो पहले आसी गल कर दे हैं इते परवार दी क्योंकि गुरू हर्गबिन सेब जी दे जीवन बारे आसी कुछ विचारां पहले पाग विच कर चुके हैं आज दूसरे पाग वेचा सींग उनना दे परवार अकाल तक सहब जी दी सिर्जना गुरू सहब ने केड़े-केड़े जंग किते किते किमे कीते इस सारी गल्ला करांगे तो गुरू जी दे जीवन तों की सिख्या मिल दी है इसनों भी विचारांगे सब तो पहले असरदार गुरू वेल सिंग जी मैं एजरूर दसना चाहांगा अपने दर्शकानों की गुरू हर्गोबिन सहब जी दा जड़ा परवार सी क्योंकि गुरू नानक सहब जी ने गृस्त जीवन नू परवान गी दती है गुरू नानक सहब जीवे तुसी हुने दस जी में एक चिकड़ दे विच एक कमल दा फॉल ओगदा है उस तरह गुरू नानक सहब जी ने कहां कि मेरा जड़ा कमल दा फॉल जड़ा होएगा ओ मेरा सिक होएगा काम क्रोध लोब मोहंकार विच रहन दा होया वी और प्रभू प्रमात्मानार जुड़ जावेगा सो घृस्त जीवन नुपरवान गी दिती जीवेग गुरु नानक सहब जी ने दिती इसी गुरू हर्गोबन सहब जी तेन व्या होए हन जी इते हास पड़नतों ये पता चलदा है कि ओना दियं तेन शादिया होई है सन् पहली जड़ी शादी सी पहला जड़ा व्या सी शलितु कुछ शेथे ठैंड विश्टर क्वॡब्र सबस्सक्राइव आगए अगए न उना भरन इकैम विश्टर्ण हुद्र क्वड़ी जिसक्राइं में ौत्र द। यूजर बने सन अगली कल मैं आप जीनों ये दसना चाहांगे कि येड़ा दूसरा वया वो बिबी नान की जी नाल होया सी जो की बकाला दे रहन वाले हरी चंदी पुत्री सन उनना दी कोखतों बाबा अटाल रहा है ते ते एक बहादर जी ने जनम लेया ते तीसरा महादेवी जी सन जना दी कोखतों सूरजमाल जी ने जनम लेया सो गुरु जी दा हर्या पर्यापरवार जिदे विच पुत्तर ते एक ती बिबी वीरो सन ते एक गुरु जी दी देख रेख हैं ठी इनना दी जड़ी पालना पोस्टना जड़ी है वो हंदी है पर गुरु जी इनना सार्यानों ही तरम दे नाल नाल शस्तरा दी वी विद्या दे रहे सन इस तो अगे ऐसी चल दे हैं क्योंके सत गुरु जी जन्दा है मेरी पीरी दे मालिक और बड़ा सोना के मेरी पीरी वालिया तेरिया करनिया ने पकगा संगल गुलाम्या दा तोड़ देता एक हाथमाला दी दुझे तलवार देцě तु पगती सक्तिय नो इकठ़्य जोड़ देता एक गुरु हर्गा बिंस ईब जी ने पगती ते सक्तिय नो इकठ़्या जोड़न दे वास्ते सत्गुरा ने अकाल तकषभ दी जो सिर्जना की ती वो सिर्जना दे पिछे संकल्ब की ए, संदर्ब की ए, इत्यास की ए वो सारी याँ ची जामी दर्श का दे नाल अंजगे करो वाक्य ही जड़ा तुसी कोश्च ने पुछे है अकाल तकषभ साहिब क्योंकि आजदी सिख कौम वास्ते अकाल तकषभ सब तो उच्टम संस्था है तरम दे नाम ते जे वी कोई चगड़ा जहां जो कोई मसला बंदा है उसाड़ अकाल तकषभ साहिब जो की दरबार साहिब हरवंदर साहिब दे बिलकुल एन सामने बढ़या होया है इस दा इतिहास इस दा संदर्ब मैं आप जीनल जरूर सांजा करांगा क्योंकि एकाल तकषभ साहिब गुरू साहिब ने राजनी तक शक्ती राजसी ठाट अते न्यात हक देनवास ते लैनवास ते इसे लेए गुरू साहिब आने एकाल तकषभ साहिब दी जो कीती है और एक सब तो खास्त और गल एव एकनवाली है कि हरे मंदर सहब दे बिलकुल सामने जिते ओस हरीदा का रहा है ओदे बिलकुल सामने अकालतकत सहब दी जड़ी है सिरजना होई और सिरजना दे विच ए मैं तानू दास दियां कि सिर्फ तिन दो गुरू एक गुरू सहब आन दो गुरू जी दे सिख पाई गुर्दास जी बाबा बुड़ा जी आप गुरू हर गोवन सहब जी ने अपने हथी अकालतकत सहब जी जो सिर्जना होई कीती है एक था गुर्बाणी दिया तुकामी मिल दी यहां नो ते लिखिया है किसी राज नहे हाथ लगायो बुड़ और गुर्दास बनाएओ ते बाबा बुड़ा जी जटे ऊस वकत सौ साल दी उमरतों उपर संदे जडे मुखी सन ऊस वकत पाई गुर्दास जी गुर्शिक उना नू नाललया के गुरू हरगोवन सहब जी ने अकालतक सहब जी दी सिर्जना कीती क्योंकि अकालतक सहब जी सिर्जना सी ए एसले कीती गई क्योंकि गुरू अर्जन देव जी दी शहादत तो बाद पंजमे पाथशा दी शहादत तो बाद सिख कौम दे विच जेडी सी एक तरांदी काट मैसूस हो रही सी ते एं लाग रहा सी कि सिख कौम शायद दाब जाएगी पर गुरू हर गोबिन साहिब जी ने समे दी नजाकतनों देख दयां शमे नू पशान दयां अकाल तकत साहिब ते सिर्जना करके लोकां दे विच अनक दिलेरी अजादी निर्पैता निडरता ते जोश पैदा कीता ते गुरू साहिबा ने एक हा कि मैंनू होन जवानी चाहईदी है नौजवान जदों भी तुसी मेरे कोल आवो जान ते शाष्टर लेके आवो ते जान फिर नौजवान हटे कटे सिख चाही दे हन क्योंकि आन वाले समय देवेच हो सागदा है कि सानु जंग भी करनी पवे और अपने हक ते न्या ते अजादी वासते लड़ना मी पवे विर जी दों अगे स्वालों दावा कि गुरू सहिबा ने पिछले गुरू सहिबा वांग जिस तरह सारे गुरू सहिबा ने नगर वसाया जिकरसी गुरू नानिक पात शादी गल करिये ताँ गुरू नानिक पात शाजी ने अपने समय देवेच ही नगर करतार पुर सहिब व ची औरर्बु एरजन्देव जी ने तरन तरन सहीव ते करतार पूर सहीव जि लंदर वाले नगरवसाय सी ते हून आप पाउ ने हैं गुरू हार्गुबिं जी महराज दे गुरु हार्गुबिंद सहीव जी ने मैं इसी तरह बोगु छी जे की ती बड़े नगरवसाय हो उन जिड़ा की अम्रसर दे विच तितसी ओ बनवाया क्योंकि गुरू हर्गुपिन सहीब जान दे सन की आनवाले समय दे विच हो साकता है कि मुगला दे नाल ओस वकत दे मौके दे ताना शा जेड़े हन मुसलमान जेड़े हन ओना दे नाल शाहिद जंग हो जावे ते एसलिए ग गिर्दे नू पक्या करके लोह गड़ किला बनवाया है अम्रसर सहीब दी राकी वास्ते दूसरा अकालतकत सहीब जिस दी असी हुने विचार करके आए हैं ते अकालतकत सहीब दे समने ही गुरू सहीब आप खुद वीर रस ते जोशी ले वख्यान भी कर दे रहे क्योंकि लोकां दे वेचे जोश ते अंख जगानी बहुत जुरूरी से ओस वकित गुरू सहीब दे कोल लगबग पांजसो दे करीब दवाबेतों माजेतों लो सिख पहुंचे सन गुरू सहीब ने ओतना चो बविंजा सिख जड़े सन ओना नू चोन के एक आपनी वक्री फौज त तियार कीते बविंजा ए शिख ओस जो जो जांगदे विच माहर शन जोद्य दे माहर सन और गुरू सहीब अर तोर ते अपना जीवन कुरबान के लिए तियार सन अकाल तकत सहीब दी सिर्जना कीती इस तो अगला ज़ड़ा है गुरू सहीब ने गुर्दवारा डेरा सन उनादी शहादत वाली जगा ते गुर्दवरा सैब बनवाइगा कीरत-पुर सैबakt जड़ी है कीरतपुर अस्थान बड़ा एतिहासिक अस्थान है इस सत्वे ते अठ्वे गुरु जजिडा प्रकाश वाली अस्थान भी है ये एक हेलूर दे राजे तो जगह लाएके बापा गुर्दिता जी तो अपने पुल तो इस कीर्थपूरदा नहीं रखाई принять जी ते कीर्थपूर्दा नियुक। महराज नगर एक वसाया इस तो इलावा गुरुजी ने कॉल सर जड़ा सरोवर है वो बनाया और बबेक सर जो अमर सर दे विच राम सर दे बिलकुल नजदीक है एवी गुर्दवरा एवी सरोवर हो थे बनवाया और एक श्री हरगोबिन पूर सहब गुर्दास पूर दे इसी स्थाफना पर जदों इथे चोथा जंग गुरु हरगोबिन सहीब जी ड़ा होया ता एस नगर नू हरगोबिन सहीब जी नाम सरो जाने आ गया जै जी ऐस तो अगए झालिया के गुरु हरगभीन सहीोने है क्रе जबरते जल्म दे वरोवर दतलवार उठाई क्योंके ग जो जनता दी राकी कारन दी बजाए राजे शीन ते मकदम कुते बन चुके हैं इननों प्यार नाल ने समझाया जा सकता है इनना दे तलवार उठाउनी बहुत जरूरी है ते गुरु सहबा ने फिर तलवार उठाई वी और ओ तलवार दे नाल केडियें केडियें जंगान बिल्कुल जी वैसे ता सिखनू गुरु सहबा मनों ए ताकीद है कि पहले किसे ते चड़ाई नहीं करनी पर जे कोई चड़के आया हुवे ते उस दा मुकाबला भी अपा करना है गुरु हर्गुबिन सहब जी वैसे ता ए चाउंदे सन की जेड़ा सिखी दा परचार है ज दोकान दे विच एक ताल्यां दी जावे उननानू उनना दे सचे रात ले आके उननानू जोड़या जावे सेवा ते पगती दा परचार कीता जावे ते जड़ा ओस वकत वितकरा हुंदा सीगा अमीर गरीब दा उच नीच दा उख खतम हुवे पर ओस वकत जड़े मुगल बादशासन ताना शासन ए नहीं संचाऊंदे क्योंकि जहांगीर बादशा जटक ते रहा अपनी गदी ते जदो रहा जटको दिली दा बादशा रहा उस दी गुरुसाबना दोस्ती रही पर जदो उस दा पुतर शा जहां गदी ते बैठता है दिली दा शाश्क बनता है ते उसने सब तो पहला ए रेख्या कि हर गोबिन सहीब जी दे परचार नाल कई जड़े मुसलमान हन छोटियां जाता है दे लोग हन वो अपना तरम बदल के सिख तरम बल जुड़ दे जा रहे हन ते होया ए कि उथों दे जड़े सिपाही सन सिपासलार सन एहलकार सन मुसलम काजी सन जड़े कटर सन ओ एस गालदी जड़ी चुगली है ओ शाजहान को करी जान दे सन गुरू सहब फिर वी उना दयनाल मथा नहीं सन लगना चांदे पर मुगल बादशाह ने ओडर ए किता होया सी कि जिते वी मंदर हनो उसनु टा दिता जावे तरम शाला नु टा के उ ठे मसीता बनाईया गईया लोका नु बिनावजा तंग कीता गया अन्या ते जुलम अंता ते सी ते एथो ता कि गुरू अरजन्ट सहब जी ने जड़ी बाउली सहब बन वाई सी उसनु भी पूर दिता गया ते कई जगा ज़ते लंगर चाल दे सन उसनु भी रोक के उथे गुरू जी ने कहा कि आनवाला समासा नुशाइद टाकरा करना पवे क्योंकि ए पानी सिर्टो लंगदा जा रहे है ते गुरू सब ते अपनी त्यारी दे विच सन ते हुंदा ए है कि गुरू सब बंदे नाल मुगला दिया चार जंगा हुं दिया है पहली जंग अमरसर दी है दूसरी जंग शिरी हर गुबंदपुर दी है तीसरी जंग महराज दी ते चौथी करतारपुर सहुदी है अमर्सर दि जंग दा कारने बन रहा है कि एक बार जो मुगल बादशा दे सिफास लार्सी मुखलत स्खान तो उस दे शिपाही भाज दा शिकार कर रहा है उन ने बाज दा सिकार कीता तो भाज उड़धा उड़धा सिखाम कोल आगया सिखाने उस बाज नू पकड़िया उस दी मरहम पटी की ती ते अपने कोल रख लेया मुखलस खान ते कुछ सपाही जद उथे आउंदे हन ते गुरु साहबा ने ते सिखाने बाज देन तो मना कर देता मुखलस खान शा जहान दी अजाज़त देनाल सत हजार ते तोप बनाई हो इसी ते ओस तोप देनाल उस जंग नू जितिया ते गुरु जी वल्लों बिदी चंद पाई जेठा जी ते पैंदे खान ने गुरु जी दे हाक विच लड़ाई की ती ते मुखलस खान नू गुरु हर्गोबंद सहीब जी ने आप अपने खंडे नाल शहीद उसनों मारिया इस तो अगली जड़ी जंग होंदी है श्री हर्गोबंद पुर सहीब दी है उते एक पगवान दास नाम दा सरकारी मुलाजम सी जो टेक्स वसूल दा सी ते सिखान नू बिनावजा तंग करदा सी ते पगवान दास ने जलंदर दा एक नवाब सी जि नाकारन सिखांदे उते चड़ाई कर देती टे गुरु सहबान ओंен शिखान ओं पूरे ते आर कीता होया थी ते हर गोबंद शेहर जड़ा है उते जंग होन दा है त्यन दन जंग होन तो बाद सिखांदी जेत्जां थी है मुखलस खान ते अबधुला खान तेरी उस वकत वास्ते गुरू हरगबिन स Christmas wealthy एक मसंद दो कोड़े ले कि आंदा है एरानी कोड़े गुरू सहिए ब् publi 셋में ने कोड़े सा झाल आ जानगे क्योंकि साथ मोग कारा पड़े अराम कर लेंगे पाई बिदी चंद जी नों हुकम होया पाई बिदी चंद जी ने ओ दोने कोड़े एक वारी ता नजुमिये बनके ते एक वारी काही बनके ते कले दे उत्तों दी छाला मरवा के ओ कोड़े वापस लेके आए कोड़े आँ दे कारण ले आओं दे कारण जड़े ओठों दे जड़ा मयराज दा जड़ा ऐस वकत दा शाशक सी उसने गरू जी खलाफ जंग छेड़ी ती ते ओठेवी जंग हों धी है ते रही वी जंग सिखही जित्दे हैं, गुरु हर्गबिन सही जित्दे हैं, जो ती जंग जिडी करतारपुर सही दी है, इत्थे अखीर दे वकत एक पेंदे खान होया है, जो गुरु जी दे नाल रहा है, पर गुरु जी दे अगेंस्ट वो गया आखर दे विचा के, ते ओ असमान गुरु जी दे उत्ते ही हमला करन लई आगया, ते गुरु जी ने खुद उना दा टाकरा कीता, दो दिन जंग करन तो बाद, गुरु सहबा ने खुद पेंदे खान हो अपने हथी जड़ा पार बलाया, ते उसनु अखीर वकते कहा, कि तूं होन तूं कलमा पढ़, क्योंक गुरु जी चाउंदे नहीं संजंग करना, पर जदो कुई चड़के आए, चड़ाई करके आए, तो उसना जंग करना, उसना लड़ना, अपने हख, अपनी अजादी नो काइम करना, एक गुरु जी ने सानूं सिखा नूं एवी सिखाया है। दे वेचे गाल लिखी सी, के जेकर मेरे अगे सिख फवजा नावन दिया, ता फिर पारतनों जितना कोई ओखी गाल नहीं सी, सिर्फ ए सिख सी जिनना करके नहीं जित पाए। दे विचे मैं गुर्तेज सिंग दे जिकर करना चाहांगा, मानसा वालिदा, ओ अठारा अठारा ची ने आनूं मार के शहीद होया। और इस तरह सिखाने जो ए बहादरी कीती है, हर पासे उदा कोई मकाबला नहीं थे, ए सब कोई सिखाने सिख्या है। गुरू हर्गोबिन सहीब ते गुरू गोबिन सिंग जी तो विरासत विच ए चीज़ा मिल गया है। और जिस दी असी गहले जीडियों सिख्यत्यास दी महानगा था प्रोग्राम कर दे रहने हैं। बिलकुल जी गुर्गोबिन सहीब जी बारे गुरू बानी मीच बहुत कुछ लिख्या है, पाई गुर्दास जी ती आ वाराँच भी लिख्या है। गुर्बानी दी तो कांदी है कि दस्तगीर होए पंजपीर हारगो बिंद अतुला दीन दुनी दा पात्षा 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 अडुला कि ओ पात्षा दा पात्षा सी और एस पात्षा ने केवल जंग ही नहीं कीते पर उपकार भी कीता सिख तरम दा परचार भी कीता ते जिथे जरूरत पई जंग करन दी अपने हक लई अपने नया लई उथे गुरु सहब अगे भी आए ते गुरु सहबा ने सिख कौम विच न जदो गुर्णानक पात्षा दे सब तो वड़े बेटे बाबा श्री चंद जी नो बाड़ साहब पठान कोड़ दे लागे एक गुर्दवरा पेंदा हैं बाड़ साहब उत्थे जाके दो मुलाकात हुंदी है उस गुर्दवरे दा नाम बाड़ साहब भी इसे लिए है क्योंकि बाबा श्री चंद जी जो उदासी प्रमप्रा दे रहनुमासन उनना ने लागबाग बाड़ साल दे क्रीब हो थे पगदी की थी ते गुरु हर्गोबिन साहब जी ओना दे दर्शना लई गए ते पांच पुत्तर भी गुरु हर्गोबिन साहब जी दे नाल सन बड़े सथकार नाल मत्था ते एक दे हन क्योंकि ओना नू पता है कि गुरु नानक साहब जी दे पुत्तर हन ते साधे तों वड़े हन सथका ते गुरू सहबाने चाहिं निमर्ता नाल मतटे क्या कर गड़्षन कर दे बाबाश रीचन जी ने एक स्वाल पुछया कि जी इससे निमर्ता नाल ते उसी अग्येसा डीकोलों गुरुगदी ला गए हो ते फॉर्ष नावता की हाल है ते गुरु हर्गबिन सहब जी ने कि कि गोंच पुतर हैं ते एक पुतरी है वीबी वीरो बाबा शरी चंग जी ने कहा गियन सुफाव सबाना you गृू हर्गुबिन स्हाइब जी ने क्या है जी पंजेई थहा टेहन तो बाबा श्रीटथ जिए startled की सानू एक चाईदा है ते ओस Vakत गृु हर्गुबिन स्हाइब जीने ऌड़ गुरुदित्ता जी दी हाथ झड़ा सी ओ बाबा श्रीचन जी तो बाद बाबा गुर्दिता जी ने अग्ये चलाई ते ओथे जाके भी गुरु साहब बांदी ओनानाल मुलाकात होंदी है उस्तो बाद गुरु साहब दुबारा कीरतपुर साहब आके अपना आसन जड़ा है और लगा लेंदे हैं समा इसतना आसता आसता बीत दा गया ते होया एकी गुरु साहब आनू जड़ो साचखंड वापसी दा हुकम होया ते गुरु साहब चांदे सन की साचखंड जान तो पहला क्यों ना गुरु गद्दी किसे ज्योग पुत्तर जा पोत्रे नों दिती जावे ओस वकत गुरु साहब आन दे जोड़े पांज पुत्तर सन बाबा गुर्दिता जी ते बाबा शिरीचन जी कोल चले गए सन दो पुत्तर बाबा अटाल राये ते अनी राये जी एस साचखंड जोती जोचमा चुके सन सूरजमाल जी ए दुनियादारी दे विच बहुत ज़्यादा खचत सन ते तेग भादर ओस वकत अदासी ते त्यागी सभा आदे नाल पकदी पाव चले इन सन सो गुरु हर्गोबिन साहब जी ने दूरं देशी दे नाल सोचया ते बापबा गुरुदित्था जी दे, सब तो छोटे बेटे, जेडे की गुरु हर्राय सैब जी सन औना दे शुबाव, औना नू योग देख़देचा वज निमर्ता वाला सुबाव देखदेचा गुर्बानी नल प्रेम देखदेचा, सेवा पाव देखदेचा गुरू सभ वाने गुरु गदई गुरुर्य सभी ने सौंप देती और उर तीर मल जड़ा सी उना दावड़ाप्र ओ गुरु जी दें अगेंस्ट रहा पर गुरु जी ने किसे चीज दी परवा ना कर देया जड़ी है गुरु गद्धी ओ गुरु लोह राई सहीब जी감 नूए उंपी ओर जदो 구ुरु सहीब घेयाए जोतीयो समान समाना ंेड़े आंदा है ते गुरु हरगो बंद सहीब जी पतालपूरी एक जगा है कीरतपुर सहीब ओथे टिकाना कर देहन गुरु सहीब बाना जेड़ा है और केसरी रंगदा पालें देहन ते ओथे ही जेड़े वी दर्शन दिदारे करन संत महापूर्श संगत सिख पहुंच दी है और विचाना कार देहन ते ओथे ते आसवीच लिखया होया मिलदा है कि एक वरी हसन अली नाम दा एक सादू सी ओ गुरु जी कोल ओस वकत उसनों अला दा जिगर क्या जानदा सी मुसल्मान देवेच ते गुरु सहब बाद एक कोल जदो आके दर्शन करदा है उनना नल विचारा करदा है तो गुरु जी दा ही चिल्ला बन जानदा है तो ए ओस समासी जिथे गुरु जी ने परचार भी की ते नाल नाल संगतानु एक एहा की सदा सचखन जानदा समा निड़े आ गया है प्रीतवान सेख सदे जानतों बाद केवल ते केवल ओस वही गुरून दा नाम जपनगे प्रभू प्रमातमादा कीर्टन करनगे शांत चित रहनगे और प्रभू प्रमातमादा पल्ला कदेनी गुरू सहीब ने शनान पान कीता ते एक थाम दे नाल उनना ने जाके अपना चौंकडा लगा लेया ते संगत जोसी आसपास बैठी कीर्टन कर रही सी ते बैठे हैं बैठे हैं गुरू सहीब उथे चड़ाई कार जान दे हन जोती जोत्समाँ दे हन जदो एक ख़बर तानु पता लग दी है ते जड़े संगत विच प्रीतवान सेक्सन उते दस्या जान दा है कि दो सिखाने एक जाट सी थे एक होर कोई जादा सी उसने बाल दी होई चिखा जो सुसकार कीता गया गुरू सहीब ना उस चिखाच विशाल मारी ते उस वकट गुरू हर राय सही जी ने सिखानी परेर ना कीती ओनानु समझाया और एक है कि ये गलत है असी मान दे है कि तोड़ा गुरू सहबानाल बहुत प्यार सी पर असी उस प्रभू परमातमा दे नाम नाल जुड़ना है ते उस वकट गुरू हर राय सहीब जी ने सिख तरम दी जेड़ी है ओ वाग तरम दे नाल-नाल राजनीती विच भी अगे ओना चाहिधा है राजनीती कि शक्ती वी सा डेकोल हुनी चाहिधी है अंक इज़्यत दी खातर सानु अगर कुरबानी वी देनी पवेते सानु अगे बदना चाहिधा है पर जड़ा अकाल पुर्ख वाई गुरू दा जड़ा है उस देड़ा पला है उस पगती पाव है उसनों कदे नी चड़ना शक्ती ते पगती जड़े जड़े गुरू सन इनाने सन शक्ती दे नाल नाल पसौरी पगती दे नाल नाल शक्ती दे नाल भी जोड़या ते उस अकाल पुर खवाई गुरू दे रस्ते ते अगे खोर वद दे जीवन ते किस तरह सत गुरु जी ने जंगा लड़ियां ते किस तरह गुरु सेब जी कीर्थ पुरु सेब जोती जोत समाग है ते आप जी इस प्रोग्राम दे वेच विर जी आए आप जी दा तहे दिलों तनवाद ते होन कल पुछे गैस वाल दा ठीक जवाब है हर पग पुरु सेब जी जी ने रायपुर शत्तिस गर्थू इनना दा तनवाद ते प्रोग्राम दे विजेता ते होन आज दा स्वाल है सेब शिरी गुरु हार्गुबिंद सेब जी माहराज कित्थे जोती जोत समाग है सन इस स्वाल दा सब दो पहिलना ठीक जवाब पे जनवाल दर्शको वेगा इस प्रोग्राम दा विजेता ते आप जी इस वाल दा जवाब सानू साड़े मुबैल नमबर अठासी तिन सोशेत्तर नबे एक सो बानवे ते पे सकते हो और सिख थे आस दे पर चार ते पर सारवास ते इस प्रोग्राम दी स्पांसर सेवा किती है सरदार अरविंदर सिंग जी अते सरदार बलबीर सिंग जी गुरु नानिक देव सिख वेलफिर सुसाइटी डोई वाला देरा दूनने ते सासंग जी आप जी भी जेकर सिख थे आस दे पर चार ते पर सार दून चौन दे हो ताँ इस प्रोग्राम दी स्पांसर सेवा आप जी भी गुरु जी का खल्चा वाहि गुरु जी की फते